हेलो दोस्तों, आज हम SSC CGL 2020 जो आपका अगस्त 2021 में हुआ था, इसमें Reasoning में odd one out यानी कि classification से आए हुए सारे क्वेश्चन करेंगे। ये आपका Letter Type है, नंबर टाइप में करा चुका हूँ और भी जो भी इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं जिनसे क्वेश्चन बनते हैं वो मैं सारे करा चुका हूँ, जिसमें टाइम लगता है, लॉजिक लगता है, पैटर्न लगता है, उनकी आप प्रैक्टिस करें। प्लेलिस्ट मैंने बनाई है, लेटेस्ट क्वेश्चन है जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, आप उनकी प्रैक्टिस जरूर करें। तो odd one out letter type में आपको पता है कि इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको इनकी पोजीशन याद होनी चाहिए। अल्फ़ाबेट की आपको पोजीशन याद होगी तो आप इन्हें आसानी से कर लेंगे। और दूसरी बात, आपको अपोजिट याद होनी चाहिए, अपोजिट याद होंगे तो आप आसानी से इनको करेंगे, ठीक है। इनकी याद करने की ट्रिक्स मैं बता चुका हूँ, आप उन्हें देख सकते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, four letter cluster have been given, out of which there are alike in some manner and one is different, select the letter cluster that is different. यानी कि इसमें चार ऑप्शन में से तीन ऑप्शन में जो पैटर्न होगा, लॉजिक होगा, वो सेम होगा और एक जो ऑप्शन होगा वो अलग होगा, आपको वही सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो किस तरीके से हम क्वेश्चन करेंगे, आप पहले खुद से प्रैक्टिस कर लें। ऑप्शन हाइड है तो आप खुद से करें इसे क्वेश्चन को, पॉज कर लें वीडियो को, पहले खुद से करके देखें कि आपसे हो रहा है नहीं हो रहा है। अगर हो रहा है तो आपकी प्रैक्टिस सही चल रही है। और अगर आपको कोई नया क्वेश्चन लगता है जिसमें आपको लगता है कि इसमें पैटर्न नया है, उसे आप नोट कर सकते हैं, ठीक है। अब आप इसमें देखेंगे कई सारे पैटर्न इससे पहले मैं आपको करा चुका हूँ जो CHSL में आए थे और उससे पहले 2019 के एग्जाम के सारे मैं Reasoning के पेपर करा चुका हूँ। आप देखें वो पैटर्न इसमें भी आए हुए हैं, ठीक है। तो शुरू करते हैं, आसान से क्वेश्चन होते हैं, बस आपको जो मैंने बताया पोजीशन और अपोजिट याद होना चाहिए, ठीक है। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से, ठीक है। क्वेश्चन आपने पढ़ लिया होगा। अब यहाँ पे देखें, मैं आपको पोजीशन लिख के देख बता देता हूँ कि पोजीशन क्या क्या होती है। तो यहाँ पे आप देखें जो इसकी पोजीशन होती है टी की बीस, छः, इलेवन और ये सेवन, ठीक है। यहाँ पे पोजीशन देखें, अभी आपको समझाने के लिए इस तरीके से कर रहा हूँ, लेकिन आप पहले खुद से करें, इसे ट्राई करें कि आपसे हुआ है या नहीं हुआ है। हुआ है पहला क्वेश्चन तो आप कमेंट में ज़रूर करें, ठीक है। शेयर करते रहें, लोग शेयर करते नहीं हैं। यहाँ पे चौदह है, इसकी पोजीशन तीन है और सत्रह है। नेक्स्ट में आप देखें यहाँ पे अट्ठारह है और ये चार है, तेरह, नौ, ये आपका छः, आठ, तेईस और यू आपका कितना हो जाता है इक्कीस। तो ये पोजीशन है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखते क्या है, नॉर्मली हम देखते हैं कि इनके बीच जो गैप है, ठीक है, एक अल्फ़ाबेट के दूसरे अल्फ़ाबेट के बीच में गैप। तो यहाँ पे आप देखें यहाँ पे जो गैप है ज़्यादा गैप है, चौदह का गैप है, ठीक है, यानी कि माइनस चौदह करेंगे तो छः मिलेगा। लेकिन यहाँ पे आप देखें प्लस चार का है, यहाँ देखेंगे यहाँ अलग से हो गया, ठीक है, यहाँ फिर माइनस चौदह का है, यहाँ पे प्लस दो का है। तो आप देख रहे हैं सारे में जो गैप है ना वो आपका डिफरेंट है, ठीक है। तो गैप डिफरेंट है तो यहाँ पे आपका गैप से तो होगा नहीं, आपको दूसरा चीज़ देखना पड़ेगा। और यहाँ पे आपको अपोजिट भी नज़र नहीं आ रहे हैं तो इससे नहीं हो सकता। तो अब ये जो पैटर्न है ये पहले भी आया है और इसमें भी आप देखेंगे ये पैटर्न बार बार रिपीट होगा, ठीक है। कई क्वेश्चन में पूछा गया और इससे पहले भी मैं इसे बता चुका हूँ। तो इस तरीके में जब आपको यहाँ पे गैप नज़र नहीं आ रहा ना, तो आप एक तरीका ये देख सकते हैं कि इनका जो आपकी पोजीशन है उनका सम करके ज़रूर देखें। तो यहाँ पे अगर आप सम करेंगे तो आपको सम नज़र आएगा। आप देखेंगे बीस छः छब्बीस, छब्बीस और अट्ठारह, तो आठ छः चौदह, यहाँ पे फोर्टी फोर सम आ रहा है इसका, ठीक है। और यहाँ पे आप देखें इनकी जो अल्फ़ाबेट की पोजीशन का सम है, यहाँ देखेंगे सत्रह तीन बीस और ये तीस दस चालीस चार चौवालीस, यहाँ भी फोर्टी फोर आ रहा है। और नेक्स्ट में आप देखेंगे यहाँ देखें अट्ठारह चार बाईस और बाईस और यहाँ पे कितना हो जाएगा बाईस बाईस चौवालीस हो गया, ठीक है। ये भी फोर्टी फोर आ रहा है। अब आप देख रहे हैं कि तीन मैंने आपको बताया है odd one out में आपके तीन जो ऑप्शन होंगे वो किसी ना किसी तरीके से समान होंगे। तो आप देखेंगे यहाँ पे तीनों में जो पैटर्न लग रहा है वो सेम लग रहा है, फोर्टी फोर फोर्टी फोर forty four, ठीक है, समझ में आ गया। तो अब आप इसका सम करके देखेंगे तो ये अपने आप में ऑड हो जाएगा। अगर ये तीन सेम है तो ये ऑड हो जाएगा। यहाँ पे आप सम करके भी देख सकते हैं। आप देखेंगे आठ छः चौदह, फिर तेईस इक्कीस, इसका तो सम वैसे ही ज़्यादा आ रहा है, तो ये आपका कम से कम ये आपका फिफ्टी एट आ रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो लॉजिक था इस तरीके का लॉजिक है, और ये लॉजिक मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, ठीक है। अगर आप मेरे वीडियो देख रहे होंगे तो आपको ये पैटर्न दिख रहा है, तो यही पैटर्न रिपीट होते हैं। अगर आपने सी एच एस एल के क्वेश्चन देखे होंगे और सी जी एल दो हज़ार उन्नीस के देखे होंगे तो आपको ये दो जो अभी एग्ज़ाम हुआ इसमें आपको फ़ायदा ज़रूर मिला होगा, पैटर्न आपको रिपीट मिल रहे हैं और आप देख भी सकते हैं ये सारे जो हैं एग्ज़ाम में आए हुए क्वेश्चन है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पे ऐसे करें, ट्राई करें खुद से पहले, फिर देखें क्या सॉल्यूशन है। इस क्वेश्चन में देखें यहाँ पे आप लॉजिक लगाएं खुद से, सोचें क्या हो सकता है। तो यहाँ पे आप देखें अगर आप पोजीशन लिखते हैं तो आपको यहाँ पे अपोजिट भी नज़र आ रहा होगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप देखें ये जी टी वाई बी और क्यू जे ये आपस में अपोजिट है, लेकिन यहाँ पे एम पी आपस में अपोजिट नहीं है, तो ये आपका ऑड हो सकता है। फिर भी आप इसे चेक कर लीजिए। यहाँ पे अगर आप पोजीशन लिखते हैं तो ये आपकी आठ दस तेरह सोलह, यहाँ पे आप देखेंगे दो चार सात बीस, और नेक्स्ट आप देखेंगे बीस बाईस पच्चीस दो, और यहाँ आप देखेंगे बारह चौदह सत्रह दस। तो मैंने आपको ये भी बताया है कि अगर आपको पोजीशन यहाँ आते तो अपोजिट आप आसानी से देख लेंगे। आप यहाँ पे देखेंगे जो भी अपोजिट होगा उसकी पोजीशन का सम जो होगा वो ट्वेंटी सेवन होगा। आप यहाँ देखेंगे इसका सम ट्वेंटी सेवन है, यहाँ आप देखें मैंने बताया ना कि ये आपके अपोजिट हैं, तो आप यहाँ पे देखें इनका सम जो है वो आपका ट्वेंटी सेवन है, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, तो ये आपका ऑड हो जाएगा। बाकी आप ये भी देख सकते हैं कि यहाँ से आपका जो यहाँ पे गैप है वो प्लस टू का है, यहाँ भी प्लस टू का है, इस तरीके से भी आप देख सकते हैं प्लस टू प्लस टू, ठीक है। यहाँ आप देखेंगे प्लस तीन है, प्लस तीन है और ये प्लस तीन है और यहाँ भी प्लस तीन है। बस जो यहाँ पे अंतर है ऑड है वो यहीं पर है, ये दो आपके अपोजिट है, लास्ट के दो यहाँ पे नहीं है, ठीक है। आप डायरेक्ट देख के भी बता सकते थे और मैंने आपको ये भी बता दिया। और अपोजिट आपको कैसे याद रखना है, आपको बस देखना है इनकी पोजीशन आपको याद है तो अपोजिट आपको ऐसे याद हो जाएंगे, या यहाँ पे मैंने आपको ट्रिक भी बताई है, आप ट्रिक से भी इन्हें याद कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट ये है, यहाँ पे देखें क्या लॉजिक होगा, ठीक है। यहाँ पे आप देखें, अगर अभी जैसे मैं यहाँ पे आपको पोजीशन लिख रहा हूँ, वहाँ पे आपको लिखनी नहीं है। पोजीशन याद करने का मतलब यही है, आप यहाँ पे देखें बीस पाँच पच्चीस होता है और फिर पच्चीस से आप डी में जाएंगे प्लस पाँच करेंगे और डी से आई में जाएंगे तो प्लस पाँच करेंगे, ठीक है। पोजीशन लिख के आपको समझा दे रहा हूँ। आप देखेंगे यहाँ पे बीस है, पच्चीस है, चार नौ, यहाँ पे आप देखेंगे छब्बीस पाँच दस सोलह, ये आपका आठ तेरह अट्ठारह तेईस और ये आपका है चौदह उन्नीस चौबीस तीन। तो आप देखें इनमें जो गैप है, नॉर्मली हम इसे ऐसे ही देखते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पे आप देखेंगे प्लस फाइव का है, नेक्स्ट में प्लस फाइव है, यहाँ भी प्लस फाइव है, ठीक है। चौबीस दो छब्बीस, छब्बीस के बाद वन से स्टार्ट हो जाएगा वन टू थ्री। यहाँ आप देखें यहाँ प्लस फाइव है, आठ पाँच तेरह, तेरह पाँच अट्ठारह और अट्ठारह पाँच तेईस। यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे कितने का गैप है, यहाँ पे प्लस फाइव का है, यहाँ भी प्लस फाइव का है, लेकिन यहाँ पे प्लस सिक्स का है, ठीक है। तो ऑड आपका यही होगा, आप यहाँ भी चेक कर सकते हैं, यहाँ प्लस फाइव है, यहाँ प्लस फाइव है, यहाँ प्लस फाइव है। तो आपने देखा फर्स्ट थर्ड फोर्थ में आपको एक पैटर्न दिख रहा है, जो गैप है वो आपका अल्फ़ाबेट के बीच में वो बराबर का है, जबकि सेकेंड ऑप्शन में ऐसा नहीं है। तो आपका ऑड कौन सा हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें, फिर से आप पोजीशन लिखें या आपको यहाँ पे पोजीशन लिख के देख लें, ठीक है। अट्ठारह दो बीस है और बीस से फिर माइनस चार कर रहे हैं सोलह और सोलह से हो माइनस वन। इस तरीके से आपको एग्जाम में करना है, सारे ऑप्शन ऐसे चेक करने हैं। यहाँ पे मैं आपको पोजीशन लिख के समझा दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे जो पोजीशन है इसकी आर की जो अट्ठारह है, ठीक है, अट्ठारह बीस सोलह पंद्रह, यहाँ आप देखेंगे बारह चौदह दस नौ, यहाँ आप देखेंगे चार छः दो एक और यहाँ पे आप देखेंगे छः आठ चार दो। तो आप यहीं पे देख लीजिए, यहाँ पे जो गैप है दो का है, यहाँ माइनस वन का है, यहाँ भी माइनस वन का है, यहाँ भी माइनस वन का है। तो यहाँ पे आपको डिफरेंट नज़र आ रहा है, तो ऑड आपका यही हो जाएगा। बाकी आप गैप देखें, यहाँ प्लस टू का है, यहाँ भी प्लस टू का है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं इस तरीके से, यहाँ प्लस टू का है, यहाँ आप माइनस चार है, यहाँ माइनस चार है, यहाँ माइनस चार है और यहाँ भी माइनस चार है। तो आप देख सकते हैं इन तीनों में जो है एक पैटर्न फॉलो हो रहा है, सारों में गैप जो है यहाँ plus two minus four minus one का है। तो सेकेंड थर्ड ऑप्शन में भी ऐसा ही है, लेकिन आपका फोर्थ ऑप्शन में यहाँ पे आपको नजर आएगा, यहाँ पे आपका माइनस टू का गैप है, ठीक है। आप डायरेक्ट इसे पहले भी देख सकते थे बिना पोजीशन लिखे हुए भी, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको समझा के बता दिया, तो आपका आंसर यहाँ पे जो ऑड है वो कौन सा हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, आसान क्वेश्चन होते हैं, बस आपको पोजीशन और अपोजिट ये सारी चीज़ें याद होनी चाहिए। अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे क्या होगा, ठीक है, यहाँ भी आपको दिख रहा होगा अपोजिट आपको नज़र आ रहे होंगे। आप देख सकते हैं जे क्यू, M N D W T G सारे अपोजिट है, ठीक है। अब आपने देख लिया कि सारे अपोजिट है, अब अपोजिट के बेस पे आप इन्हें odd out odd one out नहीं, मतलब आउट आपको नहीं कर सकते, ऑड नहीं बता सकते यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखें पोजीशन लिख के देख लीजिए, आप देखें छः दस सत्रह, आप देख सकते हैं जो भी अपोजिट है उसका पोजीशन का सम आपका कितना है, सत्ताईस है, इसका सम देख सकते हैं आप। और यहाँ पे आप पोजीशन लिखेंगे आपको पाँच तेरह चौदह और यहाँ पे इलेवन है। और नेक्स्ट में आप देखें नाइन फोर तेईस सेवन और यहाँ आप देखें दो बीस सात चौदह। अब यहाँ पे आप देखें कि आपने देखा अपोजिट तो सब में है, लेकिन आपको एक चीज़ और नज़र आ रही होगी जो मैंने पहले क्वेश्चन में बताई। अगर आपको कोई नज़र नहीं आ रहा तो एक बार आप पोजीशन का सम करके ज़रूर देखें। आप देखें इसका सम तेरह चौदह सत्ताईस है, यहाँ भी सत्ताईस है, यहाँ भी सत्ताईस है। बाकी आप देखें फाइव और इलेवन का सम सोलह है, नौ और सेवन का सम सोलह है और दो और चौदह का सम सोलह है, लेकिन यहाँ पे छः और बारह का सम अट्ठारह है। तो इनका सम जो है ये ये जो ऑप्शन है इसमें जो सम आ रहा है, ठीक है, पोजीशन का सम वो बराबर आ रहा है। किस कितना आ रहा है यहाँ पे आप देख सकते हैं फोर्टी थ्री है, यहाँ फोर्टी थ्री है, यहाँ फोर्टी थ्री है और यहाँ पे कितना है फोर्टी फाइव है। तो इस तरीके से आपका ऑड कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। आपने देख भी लिया है, पोजीशन का सम करके देखा, आपने देखा जो बीच वाले हैं ये तो अपोजिट है, ठीक है, इनका सम तो बराबर ही है सत्ताईस सत्ताईस, और बाकी आप इनको भी इस तरीके से भी देख सकते हैं ग्यारह पाँच सोलह, नौ और सात सोलह और चौदह दो सोलह, लेकिन यहाँ पे आपका बारह और छः अट्ठारह, ठीक है, समझ में आ गया। तो यहाँ पे और कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, इसे देखें, यहाँ पे करें, पोजीशन में लिख देता हूँ, ठीक है। गैप आप देख सकते हैं दो पाँच आठ इलेवन, ठीक है, सत्रह तीन बीस, बीस तीन तेईस। आप देखें यहाँ पे मुझे प्लस तीन प्लस तीन का गैप दिख रहा है, प्लस तीन प्लस तीन, तो यहाँ पे आप देखें सत्रह तीन बीस, बीस तीन तेईस, तेईस तीन छब्बीस। बस आपको पोजीशन याद होनी चाहिए तो आप आसानी से करेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे चौदह दो सोलह, तो यहाँ पे आप देखें यहाँ पे प्लस टू है, ठीक है, यहाँ पे प्लस टू है जबकि यहाँ प्लस तीन प्लस तीन है। नेक्स्ट आप इसे चेक कर लीजिए, पहले इसे चेक नहीं करना आपने। यहाँ पे आप देखें चौबीस तीन एक, एक में तीन जोड़ा चार, चार में तीन जोड़ा सात, तो यहाँ भी प्लस तीन प्लस तीन का गैप है, ठीक है, सब में आप देख सकते हैं प्लस तीन का है, लेकिन यहाँ पे आपका प्लस दो का है, तो आपका ऑड कौन सा हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, आसान है इसमें, नॉर्मल आपको गैप देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे देखें इस इसे किस तरीके से करेंगे। तो यहाँ पे आप पोजीशन लिखेंगे तो बारह के बाद सत्रह, सत्रह के बाद तेईस, और यहाँ पे सोलह, सोलह के बाद इक्कीस, इक्कीस के बाद दो, यहाँ पे आप देखेंगे चौदह, चौदह दो सोलह, और सोलह के बाद आपका कितना है पच्चीस, सॉरी उन्नीस, उन्नीस के बाद आपका पच्चीस, ठीक है, एस की पोजीशन आपकी उन्नीस है। नेक्स्ट है आपका बीस, बीस के बाद आपका पच्चीस, पच्चीस और पाँच। तो यहाँ पे आप देखें बारह पाँच सत्रह और सत्रह और छः तेईस। तो यहाँ पे आप देखें सोलह पाँच इक्कीस, लेकिन इक्कीस से दो जाएंगे तो प्लस सेवन करना पड़ेगा। नेक्स्ट आप देखें चौदह पाँच उन्नीस, उन्नीस और आपका कितना छः पच्चीस हो गया। यहाँ पे प्लस फाइव है और यहाँ से प्लस छः। तो आप देख सकते हैं जो ऑड आपको नज़र आ रहा होगा यहाँ पे नज़र आ रहा होगा, यहाँ पे प्लस सेवन कर रहे हैं जबकि सब में प्लस सिक्स कर रहे हैं। तो आपका ऑड कौन सा हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, ये आपके आसान क्वेश्चन है, जो आपको पैटर्न अलग दिख रहा है उसे आप नोट कर लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नॉर्मली आपको पोजीशन याद होगी तो आप आसानी से करेंगे, आपको इतना लिखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। ठीक है, फिर भी आप लिख सकते हैं अगर आपको डाउट होता है या आपको थोड़ा सा अच्छे से करना है, यानी कि आपके पास टाइम है तो आप इस तरीके से भी कर सकते हैं, नहीं तो आप पोजीशन याद करने का मतलब यही है कि आपको टाइम बचाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखें इसे कैसे करेंगे, यहाँ पे पोजीशन लिख लीजिए। ठीक है, आपको अपोजिट भी नज़र आ रहा होगा। ठीक है, आप देख सकते हैं एस एच एच ये आपका अपोजिट है, एल ओ अपोजिट है, जेड ए अपोजिट है, टी जी अपोजिट है। ठीक है, और बाकी K P S H D W J Q ये सारे अपोजिट है। ठीक है, इस तरीके से सब अपोजिट है। तो अब देखें कि यहाँ पर क्या हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखें इनकी पोजीशन लिखनी है तो इसका मतलब इनका सम तो सबका बराबर आएगा। ठीक है, आप सारे अपोजिट है और आपको पता है जो भी अपोजिट होते हैं उनकी पोजीशन का सम ट्वेंटी सेवन होता है, तो इनका सबका सम बराबर आना है। तो अब आप एक बार पोजीशन लिख के देखें कि और क्या हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे इलेवन सोलह उन्नीस आठ, तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे उन्नीस, ठीक है, उन्नीस आठ बारह पंद्रह चार तेईस छब्बीस एक, ये आपका दस सत्रह बीस सात। अब देखें और क्या है। ठीक है, यहाँ पे और क्या हो सकता है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे सोलह प्लस तीन उन्नीस हो रहा है, यहाँ पे प्लस चार आठ चार बारह है, तेईस तीन छब्बीस है और सत्रह तीन बीस है। तो अब बस आपको और समझ में आ गया क्या था। यहाँ पे आपने देखा इन दोनों के बीच में सोलह तीन उन्नीस, आठ चार बारह, तेईस तीन छब्बीस, सत्रह तीन बीस है। तो आपका ऑड कौन सा हो जाएगा जिसमें चार ऐड हो रहा है, तो ये आपका सेकेंड ऑप्शन ऑड हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया किस तरीके से हमने यहाँ पे किया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें, यहाँ पे आप पोजीशन लिखें। ठीक है, यहाँ पे आपका चौदह चौदह तीन सत्रह, सत्रह तीन बीस, ठीक है, तीन तीन का गैप है। यहाँ पे आप देखें तेरह तीन सोलह, सोलह तीन उन्नीस, तीन तीन का गैप है, तो ये आप देख सकते हैं तीन का है। तो यहाँ पे आप देखेंगे सत्रह तीन बीस, लेकिन यहाँ पे बाईस है, तो यहाँ पे प्लस दो का गैप है, तो आपका और कौन सा हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा। आप इसे चेक कर सकते हैं, सोलह तीन उन्नीस, उन्नीस तीन बाईस, तो यहाँ पे और कौन सा है, थर्ड है। आसान सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे देखें इसे किस तरीके से करेंगे। ठीक है, वही आप पोजीशन लिख लीजिए, एक इक्कीस सोलह बारह, यहाँ आप देखेंगे छब्बीस बीस पंद्रह बारह, नेक्स्ट में आप देखेंगे पंद्रह नौ चार और आपका छब्बीस, यहाँ आप देखेंगे दस चार पच्चीस इक्कीस। तो गैप देखेंगे, गैप कितना है, एक से इक्कीस जाएंगे तो यानी कि पीछे जाएंगे तो आपको कितना करना पड़ेगा, माइनस छः करना पड़ेगा, और यहाँ पे आपका माइनस कितना फाइव और यहाँ माइनस फोर, इस तरीके से। तो यहाँ पे आपका माइनस सिक्स किया, यहाँ पे माइनस फाइव किया, लेकिन यहाँ पे माइनस थ्री कर लिया। तो या ये आपका ऑड नज़र आ रहा है, आप इसे यहाँ भी चेक करें, यहाँ माइनस छः किया, पंद्रह में से छः नौ, यहाँ माइनस फाइव किया और यहाँ से चार से छब्बीस जाना है तो आपको यहाँ पे माइनस चार करना होगा। यहाँ देखेंगे माइनस छः है, यहाँ माइनस पाँच है और यहाँ पे आपका माइनस चार है। तो आप देख सकते हैं इसमें फर्स्ट थर्ड फोर्थ में आपको सेम पैटर्न नज़र आ रहा है, ऑड आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है, माइनस तीन हो रहा है, तो ये आपका ऑड हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन। ठीक है, आसान है, बस पोजीशन आपको याद होनी चाहिए, जो डिफरेंट है वो आपको दिख जा रहा होगा, उसे आप नोट कर सकते हैं और वो भी एक पैटर्न आपका रिपीट हो रहा होगा। जैसे मैंने आपको इससे पहले एक अपोजिट वाला बताया, सारे अपोजिट थे और कैसे आपने देखा उनके बीच में जो डिफरेंस आ रहा था वो आपका अलग आ रहा था। ठीक है, इस तरीके से आप देख सकते हैं। नेक्स्ट आप देखें, यहाँ पे आप पोजीशन देख लीजिए। ठीक है, यहाँ भी आपको नज़र आ रहा होगा, ये देखें एच एस ये आपका अपोजिट है। ठीक है, अपोजिट याद होगा तो आपको हमेशा ध्यान में आएगा। एक्स सी अपोजिट है, जेड क्यू अपोजिट है, जो अपोजिट नहीं है आर जे, बीच वाला आर का आई होता है, तो ये आपका ऑड हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। ठीक है, आप इसे चेक भी कर सकते हैं, लेकिन आपका ऑड यहीं पर होगा। ठीक है, आप देखेंगे डी और एच के बीच में प्लस फोर का है, टी से एक्स जाएंगे प्लस फोर का है, यहाँ भी प्लस फोर है, यहाँ भी आपका एफ और जेड आपका कितना है प्लस फोर है। ठीक है, इधर आपका माइनस तीन माइनस तीन माइनस तीन है, बस आपका जो अपोजिट है अपोजिट नहीं है वो आपका आर जे अपोजिट नहीं है, बाकी जो है H S X C Z Q ये आपका अपोजिट है, तो और कौन सा हो जाएगा थर्ड हो जाएगा। ठीक है, आसान से आसानी से आप इसे एलिमिनेट कर सकते हैं, बस आपको याद होना चाहिए आपको क्या चीज़ें देखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, ये जो सारे क्वेश्चन हैं ये सीजीएल में आए हुए हैं, अगर आप यही क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करते हैं तो यही आपको आगे मिल सकते हैं जितने भी आए हुए हैं। आप सीजीएल के कर लीजिए, सीएचएसएल के कर लीजिए, ठीक है, दो सालों के कर लीजिए, तो ये नए क्वेश्चन भी आपको पता चल जाएंगे जो टीसीएस आपको करा रही है। ठीक है, इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आपको प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन भी चाहिए तो आप इनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, आपको कोई अलग से बुक लेने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, आप इन्हीं क्वेश्चनों को प्रैक्टिस करें, इनफ क्वेश्चन है, इक्कीस क्वेश्चन इसमें, इससे और उसमें भी होंगे आपके सीएचएसएल में भी होंगे क्वेश्चन, उससे पहले मैंने आपको कराए हैं सीएचएसएल और सीजीएल उसमें होंगे, सीपीओ में कराए हैं, तो काफ़ी क्वेश्चन हो जाते हैं। ठीक है, इतने क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेंगे तो हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखें, पोजीशन देखें, पोजीशन आप देखेंगे चौदह दो सोलह, फिर आपको इलेवन आ गया, माइनस फाइव कर रहे हैं, फिर आपके पास अट्ठारह। ठीक है, यहाँ पे आप देखें प्लस टू है, माइनस फाइव है, प्लस सेवन है। नेक्स्ट में आप देखेंगे बीस दो बाईस, ठीक है, फिर बाईस के बाद सत्रह, सत्रह के बाद चौबीस। ठीक है, यहाँ भी आप देखेंगे प्लस टू, प्लस टू माइनस फाइव और प्लस सेवन नज़र आ रहा है, ठीक है, वही सेम पैटर्न नज़र आ रहा है। आप यहाँ पे देखेंगे दो चार पच्चीस और छः, तो यहाँ पे देखेंगे प्लस टू माइनस फाइव, ठीक है, और माइनस फाइव और यहाँ पे आपका कितना है प्लस सेवन। नेक्स्ट आप देखें इनमें आपको सेम पैटर्न आ गया तो आपका ऑड अपने आप में फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। आप इसे चेक भी कर सकते हैं, चौबीस दो छब्बीस छब्बीस बीस, तो यहाँ पे आपका माइनस सिक्स हो रहा है, ठीक है। जब भी जबकि यहाँ सब में minus five minus five minus five हो रहा है, यहाँ पे माइनस सिक्स हो रहा है, तो आपका ऑड कौन सा हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट करें, यहाँ पे देखें क्या होगा, ये भी आपका आसान सा है। तो यहाँ पे आप देखें ये आपको अपोजिट नज़र आ रहा है, के पी जी टी आपको अपोजिट आ रहा है, एम एन आपको अपोजिट आ रहा है, जबकि क्यू एल का क्यू का अपोजिट जे होता है, तो ये आपका ऑड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आसान सा है, ठीक है, सारे अपोजिट हैं, जो आपका ऑड है वो फर्स्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, यहाँ पे देखें लॉजिक देखें क्या हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप पोजीशन लिख लें, तो यहाँ पे एस की कितनी होती है, उन्नीस सोलह तेरह और आपका दस, तो यहाँ पे सीधे सीधे माइनस तीन का मुझे गैप दिख रहा है, माइनस तीन का गैप दिख रहा है, ठीक है। अब आपने देखा कि सब में माइनस तीन का है, तो आप ऐसे ऑप्शन देख भी सकते हैं जिसमें आपका माइनस तीन का नहीं है। तो आप यहाँ पे देखेंगे सात से चार, यहाँ पे माइनस तीन का है, चार से एक माइनस तीन का है, लेकिन एक से तेईस जा रहा है, तो यहाँ पे आपका माइनस तीन का है नहीं, यहाँ पे माइनस चार का है, तो ऑड आपका यही होगा। आप बाकी से चेक कर लीजिए, आप देखें तीन से छब्बीस माइनस तीन, छब्बीस से तेईस माइनस तीन, तेईस से बीस माइनस तीन, यहाँ माइनस तीन का है। आप देखें सोलह से तेरह माइनस तीन, तेरह से माइनस तीन दस आ गया और दस से माइनस तीन सात आ गया। तो यहाँ आप देखें सब में माइनस तीन का गैप है, जबकि यहाँ पे आपका माइनस चार का है, तो ऑड आपका कौन सा हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, यहाँ पे देखें यहाँ पे क्या लॉजिक हो सकता है। यहाँ पे आप देखें बारह दो चौदह, चौदह तीन सत्रह, ठीक है, यहाँ पे प्लस टू है और यहाँ पे प्लस तीन है, ठीक है। इस तरीके से आप एक ऑप्शन में देख लें, बाकी को आप चेक करें। आप देखें यहाँ पे उन्नीस दो इक, यहाँ पे कितना होगा, उन्नीस दो इक्कीस, इक्कीस और तीन चौबीस हो जाएगा, ठीक है, सेम गैप है, ठीक है, जो गैप यहाँ है वही गैप है। नेक्स्ट आप देखें जे एल पी, यहाँ पे दस दो बारह, लेकिन बारह चार सोलह, यहाँ पे कितना का हो गया, चार का गैप हो गया, तो आपका ऑड कौन सा हो जाएगा, वही यही हो जाएगा, जबकि प्लस तीन का गैप था यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे प्लस चार का है, तो ऑड आपका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। आप इसे चेक करें, तीन दो पाँच और पाँच तीन आठ, ठीक है, तो यहाँ पे आपका सब में सेम गैप है, जबकि आपका थर्ड ऑप्शन में आपका गैप यहाँ पे प्लस फोर का है, तो आपका ऑड कौन सा हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, आसान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, यहाँ पे देखें यहाँ पे किस तरीके से होगा, यहाँ पे गैप देख लीजिए आप, छः दो आठ, फिर आपका चार माइनस चार, फिर आपका प्लस छः, तो प्लस दो माइनस चार प्लस छः का गैप है, ठीक है, प्लस छः इस तरीके से। तो यहाँ पे आप देखें सोलह दो अट्ठारह, अट्ठारह में से आपका माइनस चार चौदह, और चौदह में आपका छः प्लस बीस, तो आप देखें यहाँ पे आपका सेम गैप है, प्लस छः माइनस चार प्लस टू, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए बारह दो चौदह सेम है, प्लस टू है। नेक्स्ट में आप देखेंगे दस माइनस चार आ गया, जो गैप पैटर्न यहाँ नज़र आ रहा है वो यहाँ भी नज़र आ रहा है। और यहाँ पे आप देखिए दस प्लस छः सोलह, तो सेम गैप नज़र आ रहा है, तो आपका ऑड कौन सा हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। आप इसे चेक भी कर सकते हैं। अगर आपके तीनों में सेम पैटर्न आ गया तो अपने आप में फोर्थ ऑप्शन ऑड होगा, यही आपका आंसर है। आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी अगर आप देख सकते हैं तो अपने उसके लिए इसे चेक करें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, यहाँ पे आप देखें यहाँ पे क्या होगा, सोचें, ठीक है। यहाँ पे फिर से मैं आपको बता दूं, देखो जे क्यू ये अपोजिट है, वाई भी अपोजिट है, एन एम अपोजिट है, टी जी भी अपोजिट है। अब सारे आपके अपोजिट आ रहे हैं, तो मैंने आपको बताया अगर सब अपोजिट आ रहे हैं तो आप यहाँ पे सम करके देख सकते हैं उनकी पोजीशन का, ठीक है। इससे पहले आप देखते हुए भी आ चुके हैं कि इस तरीके से हमने किस तरीके से इन क्वेश्चनों को सॉल्व किया है। तो यहाँ पे आप देखेंगे इनकी पोजीशन आठ दस सत्रह बारह, और नेक्स्ट आप देखेंगे तेईस पच्चीस दो पच्चीस, ठीक है। और यहाँ पे आप देखेंगे बारह चौदह तेरह आठ, और यहाँ अट्ठारह बीस सात और यहाँ पे दो। अब आपने देखा कि इनका सम जो अपोजिट है उनका सम तो सत्ताईस ही आना है। आपने देखा ये आपका सत्ताईस आएगा, ये भी आपका सत्ताईस ही आएगा। बस आपको देखना है कि इन दोनों का सम क्या है। तो आप देखें बारह आठ बीस है, और यहाँ भी आप देखें बारह आठ बीस है, और यहाँ देखें अट्ठारह दो बीस है, जबकि यहाँ पे पच्चीस और तेईस है। तो आपका ऑड अपने आप में क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा। बाकी आप इन सब का सम भी करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, ये फोर्टी सेवन आ रहा है, और यहाँ पे आप देखें ये आपका सेवेंटी फाइव है, यहाँ पे फोर्टी सेवन है, और यहाँ पे आपका फोर्टी सेवन है। तो आपने देखा इस तरीके के क्वेश्चन एक ही एग्जाम में कितनी बार पूछे गए हैं पैटर्न में। अगर आपको ये पैटर्न नहीं आता तो आप इस पैटर्न को ज़रूर नोट करिए। एक ही पैटर्न है लेकिन बार बार पूछा गया है, इससे पहले भी ये पूछा गया है। और किस तरीके से आपको करना है मैंने आपको बता दिया है। या तो आप सीधे सीधे यहाँ पे देखें ये अपोजिट है, सारे अपोजिट हैं, और इनका सम तो आपका सत्ताईस आना ही आना है जो बीच में है। बाकी आप इनका सम करके देख लीजिए, सम करने में भी आपको आसानी होगी, ठीक है। समझ में आ गया तो आपका सेकेंड ऑप्शन यहाँ पे ऑड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, इसे देखें, इसे किस तरीके से करेंगे। यहाँ पे आप पोजीशन लिख लीजिए, दो छः दो चार छः है, फिर बारह है, फिर यहाँ पे बीस है। तो यहाँ पे आप देखें प्लस फोर है, यहाँ पे प्लस सिक्स है, यहाँ पे प्लस एट है। नेक्स्ट में आप देखिए बारह चार सोलह, सोलह छः बाईस और बाईस, फिर यहाँ पे चार है। तो यहाँ पे आप देखें प्लस फोर है, प्लस सिक्स है, और यहाँ पे आप देखें चार प्लस आठ है, ठीक है, सेम पैटर्न में है। नेक्स्ट आप चेक कर लीजिए। नेक्स्ट आप चेक करेंगे बीस चौबीस, फिर यहाँ पे आपका चार बारह, तो यहाँ भी आप देखेंगे प्लस फोर है, फिर उसके बाद प्लस सिक्स है और प्लस एट है, तो सेम पैटर्न है तीनों में, तो अपने आप में ऑड कौन सा हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। आप देख भी सकते हैं यहाँ पे बारह से पंद्रह, यहाँ पे आपका प्लस तीन हो रहा है, जबकि सब में प्लस फोर हो रहा था, तो ऑड अपने आप में क्या हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करें, यहाँ पे देखें पोजीशन लिख लीजिए, क्या पोजीशन है आप देखें, छः, छः में से दो माइनस चार किया, यहाँ पे माइनस चार है, फिर यहाँ पे चौबीस, फिर माइनस चार है, और यहाँ से आप देखेंगे बीस माइनस चार है, तो यानी कि माइनस चार माइनस चार का गैप है। आप इसे नेक्स्ट में आप चेक कर सकते हैं, चौदह माइनस चार दस है, ठीक है, यहाँ पे चार है, उसके बाद यहाँ पे छः है तो माइनस चार है। नेक्स्ट में आप देखेंगे यहाँ पे एक है तो यहाँ पे माइनस फाइव है, तो आपका ऑड यही हो सकता है। आप इसे आगे भी चेक कर सकते हैं, तीन से आपका पच्चीस, ठीक है, तो माइनस चार का गैप है, पच्चीस से इक्कीस माइनस चार है, और इक्कीस से सत्रह माइनस चार है, तो आप देखेंगे यहाँ पे सब में माइनस चार माइनस चार है। ठीक है, नेक्स्ट आप चेक करें बीस, बीस माइनस चार सोलह, सोलह माइनस चार बारह, बारह माइनस चार आठ, तो यहाँ भी आपका माइनस चार माइनस चार का गैप है, तो आपका ऑड कौन सा हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, आपने पहले भी देख लिया था, यहाँ सब में माइनस फोर आ रहा था, लेकिन यहाँ पे आपका माइनस फाइव आ रहा था। ठीक है, समझ में आ गया किस तरीके से करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट करें, यहाँ पे देखें यहाँ पे क्या लॉजिक होगा। ठीक है, तेईस पोजीशन लिख लीजिए, तेईस अट्ठारह पंद्रह है। ठीक है, और नेक्स्ट में आप देखेंगे यहाँ पे कितनी है, आठ चार एक है, यहाँ आपका सोलह बारह नौ है, ये आपका बारह आठ पाँच है। तो यहाँ पे आप देखें यहाँ पे गैप जो है माइनस फाइव का है, यहाँ पे गैप जो है माइनस तीन का है। ठीक है, यहाँ आप देखेंगे माइनस फोर माइनस तीन, माइनस फोर माइनस तीन, यहाँ भी आपका माइनस फोर, यहाँ भी माइनस तीन। तो आप देखें इन तीनों में सेम पैटर्न है और कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, और ये इसके बाद आपका ये लास्ट क्वेश्चन है, इसे आप खुद से सॉल्व करें। आप देखें यहाँ पे क्या लॉजिक होगा, किस तरीके से होगा। ठीक है, इसे आपको खुद से करना है और करके कमेंट में ज़रूर बताना है। ठीक है, इस टाइप का पैटर्न मैं आपको करा भी चुका हूँ, आप देख सकते हैं, इसे खुद से करें और वीडियो को शेयर करें। आप देखेंगे SSC CGL के मैंने लगभग जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन Reasoning में हैं, यानी कि जिसमें आपको लॉजिक ढूंढना पड़ता है, वो सारे मैंने करा दिए हैं। ये भी एक टॉपिक था, ये मैंने करा दिया, आसान सा टॉपिक है। जो नए क्वेश्चन है वो भी मैंने आपको करा दिए हैं। ठीक है, तो आपके जो भी एग्ज़ाम है उसके लिए जो भी आपको लेटेस्ट क्वेश्चन देखने जो टीसीएस ने पूछे हैं वो मैंने सारे आपको करा दिए हैं। CHSL के करा दिए हैं, CGL के करा दिए हैं, उससे पहले CPO के करा दिए हैं। तो आप इन क्वेश्चनों को करेंगे तो आपका इनफ है। ठीक है, और शेयर करें, सपोर्ट करते रहें। ठीक है, रिस्पॉन्स दें। जितनी मैं मेहनत कर रहा हूँ उसका रिजल्ट मुझे मिल नहीं रहा है, तो वीडियो मैं जल्दी जल्दी बनाऊंगा, लेकिन आपका रिस्पांस मिलते रहना चाहिए। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट में ज़रूर दें। ठीक है, ट्राई करें खुद से, आसान क्वेश्चन है। तो यहीं पे इसे समाप्त करते हैं। Thank you.